ओम नमस्शिवाय नमस्कार दोस्तों, आज शुक्रवार्त्रियोदशी के दिन, मैं आप सभी के समक्ष शुक्र प्रदोश्वरत की दो कथाईं प्रस्तुत कर रही हूँ, आइए शुरू करते हैं प्रदोश्वरत की पुराणिक कथा सकंद पुराण के अनुसार सोत जी कहते हैं विदर्व देश में सत्यरत नाम से प्रसिद एक राजा थे, धरम पूर्वक राच्य करते हुए उनका बहुत सा समय सुक पूर्वक बीद गया, एक समय शाल्व देश के राजाओं ने विदर्व देश पर आक्रमन कर दिया, उनके बीच भयंकर युद्ध हुआ, दोनों पक्षों की बहुत सीसेना मारी गई, परंतु अंत में विदर्व देश के राजा भी उनके हाथों से मारे गई, विदर्व राज की करववती इस्त्री दुखी होकर रात के समय राजभवन से निकल कर वनकी ओर चली गई, सुभा होन पर उस रानी ने जलाशे के किनारे एक व्रिक्ष के नीचे एक सुंदर से पुत्र को जन्म दिया, उसके बाद वह प्यास से व्याकुल होकर जलाशे में पानी पीने गई, इतने में ही एक घडियाल ने आकर उसे अपना ग्रास बना लिया, वह बालक पैदा होते ही माता पि रहा था, उसी समय भगवान भोले नात की क्रिपा से, वहाँ पर एक उमा नाम की ब्रामणी पहुची, वह अपने एक वरश के बालक शुची वरत को गोद में लिये हुए थी, वह ब्रामणी बहुत ही गरीब और विध्वा थी, वह भीक मांग कर अपना गुजारा करती थी उस बालक को रोते हुए देखकर, उसने मन ही मन सोचा, अरे यह तो बड़ी हिरानी की बात है, कि यह नवजात शिशु, जिसकी अभी तक नाल भी नहीं कटी, यहाँ पर पड़ा हुआ है, इसकी माता कहां चली गई? जब वह ब्रामणी सोच में डूबी हुई थी, उसी समय वहां से एक सन्यासी गुजरे, वह ऐसे जान पड़ते थे, मानो साक्षाच शंकर भगवान हो, उन स्रेष्ट भिक्षू ने उस इस्तरी से कहा, हे ब्रामणी, तुम इस बालक की रक्षा करो, इससे तुम्हें परमक प्राप्ति होगी, इतना कहकर, वह दयालू भिक्षू वहां से चले गई, उनके जाने के बाद, ब्रामणी ने उस बालक को लेकर, अपने घर की और प्रस्थान किया, वह ब्रामणी, एक चक्रा नामक नगर में निवास करती थी, ब्रामणी ने उस बालक का, अपने बेटे के समान ही पालन पोशन किया और उसका नाम धरमगुप्त रखा वह बिक्षा के अन से ही अपने पुत्र और राजकुमार दोनों को पालने लगी एक दिन वह ब्रामणी उन दोनों बालकों को साथ लेकर भीख मांगती हुई देव मंदिर में चली गई उस समय वहाँ पर अडिल्यमुनी को देखकर ब्रामणी ने उन्हें प्रणाम करके पूछा है ब्रामण एक सन्यासी के कहने पर मैं इस बालक को अपने घर ले आई हूँ अभी तक मुझे इसके कुल का पता नहीं चला फिर भी मैं अपने पुत्र की तरहा ही इसका पालन पोशन करती हूँ देखकर मुझे बताने की कृपा करें कि यह बालक किस कुल में उत्पन हुआ है और इसके माता पिता कौन है तब मुनीवर बोले यह विदर्ब देश के राजा का पुत्र है इतना कहकर शंडिल्यमुनी ने उस बालक के पिता के युद्ध में मारे जाने तथा उसकी माता के ग्राहदवारा ग्रस्त होने का सबसमाचार पूरण रूप से बताया यह सुनकर प्रामनी को और भी आश्चरे हुआ फिर उसने प्रश्न किया है महामुनी वह राजा सभी भोगों को छोड़ कर युद्ध में क्यों मारे गए और इस बालक को यह दरिद्रता कैसे प्राप् करेगा यह तो मेरे पुत्र की तरह भिक्षा के अन से ही जीवन निर्वाह करता है इसकी दरिद्रता के निवारन का क्या उपाए है तब शांडिल्य मुनी बोले इस राजकुमार के पिताविदर्ब राज पूरव जन्म में पांड्य देश के राजा थे एक दिन प्रदोश में बड़ा भारी को लाहल मचा उस शोर को सुनकर राजा ने बीच में ही भगवान शंकर की पूजा को छोड़ दिया और राजभवन से बाहर निकल गए इसी समय राजा का मंत्री शत्रू को पकड़ कर उनके समीप ले आया वह शत्रू पांड्य राजा का सामंत था उसे द मात किये बिना ही राजा ने रात में भोजन भी कर लिया इसी प्रकार राजकुमार भी प्रदोश काल में भगवान शिव की पूजा किये बिना ही भोजन करके सो गया वही राजा अगले जन्म में विदर्भ राज हुआ शिव पूजा में विग्न होने के कारण शत्रों ने उसको सुख भोग के बीच में ही मार डाला पूरव जन्म में जो उसका पुत्र था इस जन्म में भी राजा का वही पुत्र है भगवान शिव की पूजा का उलंगन करने के कारण यह द्रिदृता को प्राप्थ हुआ है इसकी माता ने पूरव जन्म में छल से अपनी सोत को मार डाला था उस महान पाप के कारण ही वह इस जन्म में ग्रह के द्वारा मारी गई हे ब्रामणी तुम्हारा पुत्र पूरव जन्म में भी एक ब्रामण था इसने अपना सारा जीवन केवल दान लेने में बिताया है यग्यादी सतकरम नहीं किये इसलिए यह दरिद्रता को प्राप्त हुआ है उस दोश के निवारन के लिए अब यह भगवान शंकर की शरण में जाए यदि यह दोनों बालक प्रत्येक प्रदोश के दिन भगवान शंकर का पूजन करते रहें तो वर्ष भर के भीतर ही इनकी दरिद्रता का निवारन होगा तथा राज्य सुक की प्राप्ती होगी इस प्रकार शरण में आई हुई ब्रामणी को मधुर वचनों द्वारा आश्वासन देकर शांडिल्यमुनी ने उनके दोनों बालकों को भगवान शंकर की अराधना के मंत्र का उपदेश दिया उसके बाद ब्रामणी अपने दोनों बालकों को लेकर वहां से चली गई चार मास बाद एक दिन ब्रामण का पुत्र नदी में सनान करने गया वहां उसे धन से भरा हुआ एक खड़ा मिला जिसे लेकर वह अपनी मा के पास गया मा धन से भरे हुए घड़े को देख कर खुश हो गई और उसने कहा इसे अपने भाई के साथ आधा आधा बाट लो मगर धरम गुप्त ने इस धन में हिस्सेदारी से मना करते हुए कहा मैं किसी अन्य के भाग्य का भागी नहीं हो सकता प्रत्येक व्यक्ति स्वयम के करम का फल भोगता है इस प्रकार प्रसनता पुर्वक भगवान शंकर की पूजा करते हुए उन दोनों कुमारों का एक वर्ष व्यतीत हो गया एक दिन ब्रामन का पुत्र और राजकुमार वन्मे भ्रवन करने गये मार्ग में उन्होंने देखा कि अनेक गन्धरवकन्याई आपस में खेल रही थी ब्रामन कुमार वहीपर रुक गया और राजकुमार से बोला हमें इस से आगे नहीं जाना चाहिए ये गंधर्व कन्याई हैं, किसी को भी अपनी और आकरशित कर सकती हैं, मगर राजकुमार नीडर होकर आगे बढ़ता गया, जब मुख्य गंधर्व कन्या ने राजकुमार धरमगुप्त को देखा, तो वह उसके प्रती आकरशित हो गई, उसने अपनी सभी सक्षियों को गया और उससे बातचीत शुरू की, उसने बताया कि मैं विदर्व देश का राजकुमार हूँ, मेरे माता पिता अब इस संसार में नहीं हैं, और शत्रूओं ने हमारे राज्ये पर कबजा कर लिया है, कन्या ने अपना परिचे देते हुए बताया कि मैं विदर्विक नाम गंधर्व की पुत्री हूँ, मेरा नाम अंशुमती है और मैं गायन में प्रवीन हूँ, उसने यह भी कहा कि मैं आपसे विवाह करना चाहती हूँ, इतना कहकर उसने अपनी मोतियों की माला निकाल कर राजकुमार को पहना दी, तब राजकुमार ने पूछा, तुम के साथ कैसे रह पाऊगी, और अपने माता पिता की अनुमती के बिना, तुम मेरे साथ कैसे आ सकती हो, इस पर अंशुमती बोली, चाहे जो हो जाए, मैं वही करूँगी, जो मैं चाहती हूँ, तुम दो दिन बाद प्रातेहकाल यहां आकर मुझ से मिलना, इतना कहकर वह व बहुत खुश हुए, दो दिन बाद राजकुमार पुने उसी वन में गया, उसने देखा कि अनुशुमती अपने पिता के साथ उसकी प्रतिक्षा कर रही है, तब गंधर्व राज ने राजकुमार से कहा, मैं कैलाश पुरी गया था, वहां शिव भगवान और माता मुझे बुला कर कहा कि धरमगुप्त नामक राजकुमार राज्य से विहीन होकर भटक रहा है, जाओ और उसका राज्य पुने प्राप्त करने में उसकी सहायता करो, मैं उनकी आग्या के अनुसार अपनी पुत्री अंशुमती का हाथ तुम्हारे हाथ में दे रहा हूँ, और राज्य प्राप्त करने में मैं तुम्हारी सहायता करूँगा, मेरी पुत्री दस हजार वर्ष तक तुम्हारे साथ इस पृत्वी पर रहेगी, और जब तुम शिव लोक में आओगे तब भी वह इसी काया में तुम्हारे साथ ही रहेगी, भगवान शिव के आदेशा अनुसार राजकुमार धरमगुप्त और अंशुमती का विवा हो गया, अंशुमती के पिता ने अपनी गंधर्व सेना भी राजकुमार को दे दी, सेना की सहायता से उसने अपने शत्रों को परास्त कर दिया, और अपने पिता का खोया हुआ राज, तुने प्राप्त कर ल अब राजकुमार धरमगुप्त राजा बन गया। उसने अपने बुरे दिनों में उसे पालने वाली करीब ब्रामणी को राजमाता का दर्जा दिया और शुचीवरत को अपना छोटा भाई माना। इस प्रकाल नेवित रूप से प्रदोश वरत कलने से ब्रामणी उसके पु प्रदोश वरत के इस पुन्य मई महतम्य को एक आगरचित होकर सुनते अथवा पढ़ते हैं। उन्हें सोजन मों तक कभी द्रिद्रता नहीं होती। और अंत में वह ज्यान के एश्वर्य से युक्त होकर भगवान शंकर के परमधाम को प्राप्त होते हैं। बोलो शंकर भगवान की जय, माता पार्वती की जय। आईए अब शुरू करते हैं। शुक्र प्रदोश वरत की प्रचलित कथा। परंतु उसका गोना शेश था। एक दिन तीनों मित्र इस्त्रियों की चर्चा कर रहे थे। ब्रामन कुमार ने इस्त्रियों के प्रशंसा करते हुए कहा, नारी ही इन घर भूतों का डेरा होता है। धनिक पुत्र ने यह सुना तो वह तुरंथ ही अपनी पत्नी को लाने का निश्चे करने लगा। माता पिता ने उसे बहुत समझाया कि अभी शुक्र देवता डूबे हुए हैं। ऐसे में बहु बेटियों को उनके घर से विदा करवाना शुभ नहीं होता। परंतु धनिक का पुत्र नहीं माना और ससुराल जा पहुचा। ससुराल में भी उसे रोकने की बहुत कोशिश की गई। परंतु उसने अपनी जिद नहीं छोड़ी। तब विवश होकर माता पिता ने अपनी कन्या की विदाई कर दी। ससुराल से विदा होते ही पती पत्नी नगर से बाहर निकल गए। और उनकी बैल गाड़ी का पहिया अलग हो गया। और बैल की एक टांग भी तूट गई। दोनों को काफी चोटे आई। फिर भी वे आगे बढ़ते रहे। कुछ दूर जाने पर उनकी भेट डाकूँ से ह लवाया। वे दिन ने निरिक्षन के बाद घोशना की कि धनिक का पुत्र तीन दिन के बाद मर जाएगा। जब ब्रामण के पुत्र को यह बात पता चली तो वेह तुरंथ धनिक के घर आ पहुँचा। ब्रामण कुमार ने धनिक और उसकी पत्नी को शुक्र करने का परामश दिया और कहा अपने पुत्र को उसकी पत्नी के साथ वापस ससुराल भेज दे। यह सारी बाधाएं इसलिए आई हैं क्योंकि आपका पुत्र शुक्रास्त में अपनी पत्नी को विदा करवा कर लाया है। इसलिए यदि यह वहां पहुँच जाएगा तो ब अलट ठीक होने लगी और माता पिता के शुक्र प्रदोश का वरत करने से सभी घोर कश टल गए। ओम नमश शिवाए। इस प्रकार शुक्र प्रदोश वरत की दोनों कथाई पूरण हुई। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में ओम नमश अम नमश शिवाए। हर हर भोले नमश शिवाए।